गुड वार्निंग स्टुडेंट्स, साइन्स फाइटर क्लासेज के इस ओनलाइन प्रेटफॉर्म पे आपका एक बार फिर से स्वागत है देखिए आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं और वाला वीडियो था उसमें हमने एल्रेक्ट्री करेंट के बारे में डिसकस किया और आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे रेसिस्टिविटी तो सबसे पहले हम बात करते हैं resistance जो है वो किन बातों पर depend करता है तो हमने पढ़ा था कि resistance जो है वो क्या होता है length के directly proportional होता है किसी भी conductor की जो length होती है वो sorry उस conductor की जो length है उसका जो resistance है वो उसके directly क्या होता है proportional होता है यह हमने discuss किया था इसे पहले वाले वीडियो में इसको मैं देता हूँ equation first next हमने देखा था कि किसी भी conductor का जो sectional area है वो उसके resistance के inversely क्या होता है proportional होता है ये दो चीजे हमने इससे पहले वाले वीडियो में discuss की थी तो यहां से यदि हम इन दोनों को एक साथ लिखे हैं तो देखे equation first और equation second को जब हम एक साथ लिखेंगे तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूँ r proportional r proportional l upon a जब हम proportional का sign हटाएंगे तो equal का sign आएगा और यहां पे constant आएगा और इसको हम लिखेंगे r is equal to row l upon a जहां पे row जो है वो क्या है constant row is equal to constant यहां पे जो row है वो क्या है constant है और इस row को हम कहते है resistivity of the conductor इस row को ही हम क्या कहेंगे उस conductor की resistivity देखी हमने discuss किया था कि किसी भी conductor की जो length है वो उसके resistance के directly क्या होती है परपोसल होती है उसका sectional area उसके resistance के inversely परपोसल होता है तो हमने equation first और equation second को जब combine करके लिखा तो यहां पे आपको क्या मिला आर परपोसनल एल अपॉन ए और जब हमने परपोसनल का sign हटाया तो यहां पे रो जो है वो एक constant आया जब इसको हम लिखेंगे आर इस इकवल टू रो एल अपॉन ए जहां पे रो जो है वो क्या है एक constant है जिसको हम क्या कहेंगे resistivity of the conductor चली हम इसका SI unit find करते हैं देखिए यहां से हम रो इस इकवल टू लिखना चाहें देखिए रो इस इकवल टू क्या होगा रो इस इकवल टू यह एल अपॉन ए रो के multiply में है इकवल की उस side में जाएगा तो divide में जाएगा then finally क्या होगा R into A upon L R का जो SI unit होता है देखिए resistance का जो SI unit होता है वो क्या होता है ohm और area का जो SI unit होता है वो होता है square meter length का जो SI unit होता है वो क्या होता है meter then meter से meter cancel तो आपका जो finally resistivity का जो SI unit होगा वो क्या होगा ohm into meter resistivity का जो SI unit होता है वो क्या होता है ohm into meter next हम discuss करते हैं कि resistance जो है वो उनको किस तरह से combine किया जा सकता है देखिए resistance को हम two types से combine कर सकते हैं first यदि हम discuss करें तो first होता है आपका series combination और second होता है parallel combination तो सबसे पहले हम discuss करते हैं series combination resistance in series combination देखिए आपको इनी भी resistance को series combination में जब combine करना है उनको series combination में combine करना है तो हम किस type से उनको करेंगे देखिए यदि आपके पास three resistance given है r1, r2 and r3 आपको यहाँ पे कितने resistance given है three resistance given है r1, r2 और r3 इनको हम series combination में combine करेंगे तो देखिए यह आपका r1 यह है r1 next आपका r2 this is r2 resistance and this is r3 जब कभी हम resistance को series combination में जोड़ते हैं उनको combine करते हैं तो first resistance का second end second resistance के first end से and second resistance का second end third resistance के first end से क्या किया जाता है combine किया जाता है तो इस परकार की series जो बनेगी उसको हम क्या कहेंगे series combination इसको हम बेटरी से connect करते हैं यह positive terminal and यह negative terminal this is key तो इस परकार का जो combination होगा उसको हम क्या कहेंगे series combination देखिए यहां पर important चीज़ आपको याद रखनी है वो यह है कि series combination में जितने भी resistance लगे हुए हैं चाहिए वो four resistance लगे हूँ चाहिए वो three resistance लगे हूँ चाहिए two resistance लगे हूँ सभी resistance में जो potential difference होगा वो different different होगा आरवन के लिए potential different मैंने यहां पर लेट किया होगा वी वन आरटू के लिए वी टू एंड रथरी के लिए जो पोटेंशियल डिफरेंश होगा वो क्या होगा वी थरी एंड जितने भी resistance series combination में लगे होते हैं उन सब के लिए electric current जो है वो क्या होता है सेम होता है electric current को मैंने यहां पर denote किया है आई से तो जितने भी resistance जब हम series combination में combine करते हैं तो सब के लिए electric current क्या होगा सेम होगा and potential difference जो है वो क्या होगा सब के लिए different different होगा तो यहां पर यदि हम ohms low apply करें इस circuit के लिए जब हम ohms low apply करते हैं तो हम यहां पर यह बोल सकते हैं कि R1 resistance के जो ends है देखिए R1 में जब electric current flow होगा तो इसके जो ends है उन पर potential difference क्या produce होता है V1 तो यहां पर हम लिखेंगे R1 के ends पर produce होने वाला potential difference V1 is equal to क्या होगा ohms का low apply करेंगे यहां पर तो V1 is equal to क्या होगा I R1 सिमिलरली यदि हम R2 की बात करें resistance R2 के ends पर produce होने वाला potential difference क्या होगा V2 is equal to I R2 और इसी तरह से persistence R3 के ends पर हम potential difference की बात करें तो क्या होगा V3 और V3 is equal to क्या होगा I R3 यहां पर तू आएगा I R3 यहां पर आपको 3 equations obtain होती है first second and third देखिए equation first second and third से हम यह लिख सकते हैं कि यह जो पूरा circuit आपको given है इस पूरे circuit का जो potential difference होगा वो यहां पर क्या होगा देखिए इसका जो पूरा potential difference total potential difference होगा वो क्या होगा V is equal to V1 plus V2 plus V3 यहां पर हम value put करते हैं देखिए arms का low यहां पर apply करने पर V is equal to क्या होगा I R V1 is equal to होता है I R1 V2 is equal to I R2 and V3 is equal to क्या होगा I R3 यहां पर हम देखिए तो देखिए R I जो है यहां पर क्या रहा है common आ रहा है तो हम यहां पर I को क्या लेते हैं common लेते हैं then I is equal to I R is equal to I common आ गया R1 plus R2 plus R3 I से क्या cancel हो गया I cancel हो गया then finally R is equal to यहां पर हम S लिखेंगे RS का मतलब है यहां पर total resistance इस circuit का किस combination में? series combination में देखिए यहां पर हम एक क्यूशन सोल करते हैं आपको for example आपको given है यहां पर देखिए यहां पर आपको क्यूशन 5 ohm and R3 is equal to यहां पर लेते हैं हम 3 ohm यह series combination में क्या है? combine हैं जुड़े हुए हैं तो इस circuit का जो total resistance होगा वो क्या होगा? देखिए total resistance series combination क्या लिखेंगे अपन? Rs और Rs is equal to क्या होगा? R1 plus R2 plus R3 यहां पर हम value put करते हैं देखिए R1 की value क्या है? 2 ohm R2 की 5 and R3 की value क्या है? 3 ohm then finally total resistance जो है series combination का वो क्या हो गया? 5, 3, 8 and 2 कितना हो गया? 10 ohm this is the final answer चलिए next हम discuss करते हैं series combination के अलावा parallel combination resistance in parallel combination देखिए next है resistance in parallel combination जब हम resistance को parallel combination में combine करते हैं तो किस तरह से उनको combine करेंगे? देखिए for example आपको 4 resistance given है R3 मालो आप 3 resistance R1, R2, R3 यहाँ पे 3 resistance आपको parallel combination में combine करने हैं तो हम किस ताइप से उनको combine करेंगे? देखिए R1, R1 ड्रो करता हूँ यहाँ पे R1, R2, R2 and R3 this is R3 resistance यहाँ पे 3 resistance जो है वो parallel combination में जुड़े हुए हैं combine हैं तो हम किस तरह से इनको combine करते हैं? देखिए यदि जितने भी resistance parallel combination में आपको combine करने हैं तो हम उनको किस टाइप से करेंगे? देखिए सभी resistance का एक end एक साथ combine करेंगे and second end जो है वो क्या करेंगे? एक साथ क्या करेंगे? जोड़ेंगे तो इस परकार का जो combination है वो क्या होगा? parallel combination यहाँ पे हम इसको बैटरी से connect करते हैं positive terminal negative terminal यहाँ पे हम की जोड़ते हैं तो इस परकार का जो combination होगा वो क्या होगा? parallel combination देखिए parallel combination में जब resistance combine होते हैं जोड़े होते हैं तो सभी resistance के end पर जो potential difference produce होगा वो क्या होगा? V यहाँ पे potential difference सभी resistance के लिए चाहे वो two resistance combine हो चे three resistance जुड़े हो चे four जुड़े हो चे parallel combination में तो सभ के लिए जो potential difference होगा वो क्या होगा? same होगा and electric current यहाँ पे पॉइंट पे ध्यान देजिए electric current है वो सब के लिए क्या होगा? different different होगा जितने भी resistance parallel combination में लगे हैं उनके लिए तो R1 में flow होने वाला electric current I1 R2 में I2 and R3 में क्या होगा? I3 तो यहाँ पे हम इस circuit में जब ohms low apply करेंगे तो इसको हम sorry तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा? जब हम इसमें electric current flow करते हैं तो R1 के end पे भी potential difference we produce होगा R2 के end पे भी we produce होगा R3 के end पे भी क्या produce होगा? we potential difference produce होगा लेकिन यहाँ पे R1 में जो flow होने वाला electric current है वो क्या होगा? I1 और ohms low से हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं? I is equal to क्या होता है? V upon R1 R1 यहाँ पे हम I1 R1 में flow होने वाला electric current है similarly हम इसी तरह से R2 के R2 में flow होने वाला जो electric current है वो क्या होगा? I2 और I2 is equal to क्या होगा? V upon R2 और इसी तरह से R3 में flow होने वाला electric current क्या होगा? I3 is equal to V upon R3 इस circuit का total electric current हम देखें तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे? I is equal to I is equal to क्या होगा? I1 प्लस I2 प्लस I3 चलिए value पुट करते हैं इसमें I1 की जो value है वो क्या है? V upon R1 I2 की value क्या होगी? V upon R2 and I3 की value क्या होगी? V upon R3 I is equal to क्या लिखेंगे? V upon R देखें इस equation में V जो है वो क्या है? common है तो लिए common लेते हैं यहाँ पे V upon R V क्या आ गया? common then finally क्या आया है यहाँ पे V 1 upon R1 1 upon R2 1 upon R3 V से V cancel और 1 upon R1 क्या आया है हाँ पे 1 upon Rp लिखेंगे total resistance in parallel combination is equal to क्या होगा? 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 this is final total resistance in parallel combination यहाँ पे एक क्यूशन सोल करते हैं यदि आपको 3 resistance given है 2 ohm R1 R2 की value 2 ohm and R3 की जो value है वो क्या है? 4 ohm यह 3 resistance जो है वो parallel combination में क्या है? combine है तो total resistance क्या होगा? देखिए 1 upon Rp आपको क्या करना है? find करना है R1 की value 1 upon 2 R2 की 1 upon 2 and R3 की जो value है वो क्या है? 4 तो क्या आएगा? यहाँ पे 1 upon 4 चलिए LCM क्या आगया? 4 यहाँ पे आएगा 2 यहाँ पे 2 यहाँ पे 1 यहाँ पे 2 2, 2, 4, 5 upon 4 यहाँ पे value आपके पास 1 upon Rp किया है यहाँ आपको find क्या करना है? Rp find करना है total resistance in parallel combination तो इसको हम क्या करेंगे? ऐसे उल्टा करेंगे तो Rp is equal to क्या होगा? 4 upon 5 और यहाँ पे यह क्या है? total resistance in parallel combination यहाँ पे important चीज़ जो है वो क्या है? देखिए यदि इन resistance को हम series combination में combine करें तो total resistance क्या होगा? Rs is equal to 2, 2, 4 and 4 कितना हो गया? 8 ohm और series combination में आपका total resistance आपको मिलता है 8 ohm and parallel combination में total resistance क्या मिलता है 4 upon 5 ohm मतलब एक से भी क्या कम तो यहाँ पे series और parallel combination का जो advantage है वो क्या है? देखिए यदि आपको total resistance क्या करना है? कम करना है तो हम किसी भी resistance को किनी भी resistance को parallel combination में combine करेंगे और यदि आपको ज्यादा resistance obtain करना है तो हम resistance को series combination में क्या करेंगे? combine करेंगे तो यहाँ पे आप इसको note कीजिएगा series combination में जब हम resistance को combine करेंगे तो resistance आपको क्या मिलेगा? ज्यादा मिलेगा और उन्ही resistance को हम यदि parallel combination में combine करते हैं तो resistance आपको क्या मिलता है? series combination की में हम हिटिंग से अलावा एक अब बचा आपका इलेक्ट्रिक पावर तो इससे नेक्स्ट वीडियो में हम इनके बारे में डिसकूस करेंगे तब के लिए धन्यवाद आपका दिन सुभ हो